सिंह साहब, आपने जो अभी तक बताया उससे एक तथ्य उभरता है कि यूरोप में एनर्जी सप्लाई की पूरी मोनोपोली रशिया के पास है। ये यूरोप के लिए कितना घातक साबित हो सकता है?
नहीं, आप बताएँ ना, एक ग्रुपिंग है नाटो, फिर मैं वही पूछता हूँ, फिर नाटो का मतलब क्या रह गया? बिना एनर्जी सप्लाई के कोई काम हो सकती है?
नहीं।
युद्ध के पहले, युद्ध के समय, युद्ध के बाद, हर स्थिति में एनर्जी चाहिए।
हम्म।
और फिर आप ये यूँ ही भी इसको देख लें कि इसे समझिए कि अगर ये एनर्जी नहीं मिलता तो आज यूरोप का क्या हाल होता। और जब ये हिंदुस्तान आए थे ये यूरोपियंस, जब यहाँ माल की लूट के लिए, तो उस समय क्या स्थिति रही होगी? उस समय तो ये इस तरह की एनर्जी व्यवस्था थी नहीं,
हम्म।
जाहिर सी बात है, इसीलिए यहाँ लूट लूटने आए थे वो। और जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ तो और एनर्जी की ज़रूरत हो गई। पर कैपिटा जो कंजम्पशन है फिर एनर्जी है वो हिंदुस्तान से कहीं ज़्यादा है वहाँ पर। तो उनके लिए तो ये एक तरह से ज़िंदगी और मौत का सवाल है। लेकिन इस डिपेंडेंसी से यूरोप, मैंने बताया यूरोप भी परेशान है और अमेरिका भी परे, परेशान है, क्योंकि लीडरशिप जो वेस्टर्न वर्ल्ड का है वो तो हमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पास ही है, वो तो हालात बदलने वाले नहीं है।
हम्म।
और जब आपकी इस तरह की लिवरेज होती है तो आप कई तरीके से वल्नरेबल हो जाते हैं। दूसरी बात कि अब वो समझ तो रहे हैं कि इसको किस तरह से इस डिपेंडेंसी को कम किया जाए, अपना सोर्सिंग का जो किस तरह से डाइवर्सिफाई किया जाए, तो उसमें दो ही विकल्प हैं। अगर आप भौगोलिक स्थिति देखें तो उसमें दो ही विकल्प हैं, एक है ये कैस्पियन सी का इलाका और दूसरा है ये मेडिटेरेनियन, ये वाला इलाका, मेडिटेरेनियन का इलाका। ये दो विकल्प हैं। अब कैस्पियन सी का ये जब सोवियत यूनियन का डिसोल्यूशन हुआ तो ये जो कैस्पियन सी के चारों तरफ जो देश हैं ये ये लैंडलॉक्ड है, ये पूरे लैंडलॉक्ड थे, तो उनकी उस समय उतनी अहमियत नहीं थी। जैसे ही ये डिसॉल्व हुआ तो कुछ ऐसी परिस्थिति वहाँ पर, मतलब ऐसे लगा जैसे इनका मतलब भाग्य चमक गया।
कजाकिस्तान वगैरह जितने भी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, ये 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 जो पूरा कैस्पियन सी के कोई पांच कंट्रीज हैं यहाँ पे, ठीक है, रशिया रशिया है, तुर्कमेनिस्तान है, फिर नीचे ईरान है, कजाकिस्तान और अज़रबैजान, ये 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 कंट्रीज़ हैं। तो ये इनकी अब यहाँ पे खास करके अज़रबैजान अज़रबैजान में तो बिल्कुल वो जो उसके कोस्ट में पूरे नेटवर्क ऑफ़ पाइपलाइंस। और आपको पहले ही बताया था, ऐतिहासिक रूप से भी वहाँ पर ये बहुत पुरानी वहाँ पर ये ऑयल रिजर्व्स थे। और डिसोल्यूशन के बाद और भी ज़्यादा उसको इम्पीटस मिला। ये शाह डेनिस गैस फ़ील्ड ये सब और उभर उभर के आया तो वहाँ होड़ लग गई। ये जितनी एनर्जी कंपनियाँ हैं, चाहे वो टोटल हो या ब्रिटिश पेट्रो पेट्रो पेट्रोलियम हो या या जितनी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, यूनिको लोग सब सबकी होड़ लग गई वहाँ पे, सब वहाँ प्रोस्पेक्टिंग के लिए पहुँच गए। तो ये जो आप, जो मैं कह रहा था आपको कि this contract of the century जो 94 वाली की बात कर रहा हूँ मैं, बाकू तब बाकू तिब्लिसी और सीहन पाइपलाइन के, इसमें वो अकेले नहीं है वो, इसमें कई लोगों का उसमें योग कंपनीज़ का योगदान है, सबके अपने अपने शेयर्स हैं, वो आप देख सकते हैं, ये ये आपको इंटरनेट पे ये मिल जाएगा कि कितना किसका, मतलब major share of course Azerbaijan का है, लेकिन बाकियों का भी उस उसमें। तो ये जो ये सडनली जो ये इम्पोर्टेंस, स्ट्रैटेजिक इम्पोर्टेंस बढ़ गया ये कैस्पियन सी रीजन का, लैंडलॉक्ड कंट्री, वो वेस्टर्न कंट्रीज और और यूएसए का वहाँ पे इन्फ्लुएंस बढ़ता गया, उनके ढेर सारे ऑयल का ऑयल कंपनीज आ गए और रशिया का इन्फ्लुएंस जो है वो
कम हो गया।
वो होता गया।
हम्म।
अब इसके कई स्ट्रैटेजिक कॉन्सिक्वेंसेज हैं। स्ट्रैटेजिक कॉन्सिक्वेंसेज है कि ये रीजन जो है ये यूएस और उसके वेस्टर्न अलाइज के लिए या यूरोप और यूएसए के लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो गया ये रीजन, और ये इसके इन्फ्लुएंस से काफ़ी निकलता गया, रशिया का इन्फ्लुएंस है। दूसरा मैंने कॉन्सिक्वेंस जो बोला था आपको, इसका इसका जो असर जो हुआ कि आर्मीनिया को इन्होंने एक एक तरह से पूरी तरीके से बाईपास बाईपास कर दिया।
बाईपास कर दिया।
तीसरा इसका स्ट्रैटेजिक स्ट्रैटेजिक कॉन्सिक्वेंस है कि जो कॉन्फ्लिक्ट, ये ये एरिया कॉन्फ्लिक्ट प्रोन हो गया।
तो इसके कई स्ट्रैटेजिक कॉन्सिक्वेंसेज हैं। तो कैस्पियन सी रीजन जो है एक तरह से एक ये यही रशियन का मोनोपोली के कारण, ये एनर्जी मोनोपोली ओवर यूरोप के कारण ये एक कॉन्फ्लिक्ट जोन ये बन गया है। अब ये जो स्टेट्स हैं इन्होंने आपस में ये बंटवारा कर लिया है कैस्पियन सी का। पहले तो कैस्पियन सी जब सोवियत यूनियन था तो ईरान और बीच के ईरान और यू यूएसएसआर के बीच में एक लाइन थी।
यूएसएसआर।
2018 में इन्होंने इन्होंने आ, कोई समझौता किया है और अभी जो आ, इनकी आ, जो कोस्ट लाइन है तो आ, रशिया का करीब सात सौ सैंतालीस सैंतालीस किलोमीटर है, कज़ाकिस्तान का एक हज़ार चार सौ बाईस किलोमीटर, तुर्कमेनिस्तान का करीब एक हज़ार अड़तीस किलोमीटर, ईरान का सात सौ अट्ठाईस और असर अज़रबैजान का कोई आठ सौ आठ सौ अठारह किलोमीटर। इस तरीके से इन्होंने बांट कर ये कर लिया है। और उसमें जो इनका टेरिटोरियल वाटर्स है वो 24 किलोमीटर का है और सोलह किलोमीटर और ई ई जेड है। लेकिन आप अगर नक्शा देखें, एनर्जी का नक्शा, तो अज़रबैजान में आप देखोगे वो नक्शे में कि कितने प्रूवन गैस फील्ड्स हैं। उधर भी है, तुर्कमेनिस्तान के भी तरफ है, लेकिन इस तरफ तो अज़रबैजान के तरफ मतलब that is whole huge amount of gases ये कर रहे हैं, मतलब पोटेंशियल है। ये भी बात सही है कि उनका अपना डोमेस्टिक कंजम्पशन भी काफ़ी बढ़ रहा है गैस का, वो वो एक अलग एक पह, पह, पहलू है। लेकिन अगर आप पूरी परिस्थिति को देखें आप, तो ये नॉर्ड स्ट्रीम की बात मैं कर रहा था, ये नॉर्ड स्ट्रीम जो वो ब्लू ब्लू वाली पाइपलाइन की, जो रशिया रशिया की, तो अभी ये इन्होंने सैंक्शन लगा दिया।
ब्लू डॉट वाली रशिया जर्मनी,
अब अब इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका ये जो मैं पूरी जो पाइपलाइन पॉलिटिक्स, पाइपलाइन जो राइवलरी, पाइपलाइन की जो कंपटीशन है, इसकी जो मैं बात करूँ कि क्या असर हो रहा है कि जर्मनी, भाई वो भी एक नाटो का मेंबर है और आज उसको उसके पाइपलाइन पे वो सैंक्शन लगा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म।
यूएसए, रोनाल्ड रीगन ने कहा था ये कि ये बहुत ख़तरनाक अवस्था है और यूरोप को मैंने कहा था कि तुम अपने आप को किसी तरह से धीरे धीरे अलग कर लो, लेकिन वो मेरी बात नहीं सुन रहे हैं और इसका बहुत इसका डेंजरस कॉन्सिक्वेंसेस होगा। अब डेंजरस कॉन्सिक्वेंसेस मैंने कहा कि अगर रशिया का अगर इन्फ्लुएंस घटा, तुर्की का इन्फ्लुएंस बढ़ गया, जाहिर सी बात है।
आज नज़र है। हम्म।
तो ये ए, एक करीब एक हज़ार एक हज़ार दो सौ किलोमीटर ये लंबी लाइन है ये ये जो नॉर्ड स्ट्रीम लाइन जो है। अब इस पे जब इतना इन्वेस्टमेंट हो चुका है तो मेरे ख्याल से इतना इन्वेस्टमेंट के बाद कुछ ना कुछ तो मतलब ये उसको यूँ ही तो नहीं कोई छोड़ देगा।
हम्म।
अब इसका अंजाम क्या होगा? अब यही कुछ चीज़ें हैं जो कि कॉन्फ्लिक्ट का कारण बन सकती हैं। तो मैंने आपको कहा कि जो आपने सवाल पूछा कि इसके बहुत डेंजरस कॉन्सिक्वेंसेस आप आप ही देख लें, आप नक्शे से आप जज कर लें कि कितने कॉन्फ्लिक्ट जोन्स इससे तैयार किए हैं और किस तरह का एक अनसर्टनिटी प्रिवेल कर रहा है। तो ये है इसकी, और इसमें है क्या मैंने कहा कि इतना पैसा लगाया गया है उसमें। दूसरी बात, इतनी सारी इंटरनेशनल कंपनीज़ जो हैं, आप इन नेम एक्सो मोबिल टोटल जितनी आप कंपनियाँ आप जानते हो, सारी की सारी कंपनियाँ यहाँ पे लगी हुई हैं। बीटीसी पाइपलाइन में हमारा ओएनजीसी विदेश का भी दो ढाई परसेंट स्टेक्स।
कुछ तो है।